हेलो दोस्तों, आप सोच रहे हो कि ये जगह कुछ नया नया सा लग रहा है, कुछ चेंजेस हुआ है। यस यू आर राइट. सबसे पहला चेंजेस आप देख सकते हो, दो चूजे चिक्स, इनको हमने वहाँ से उठाकर यहाँ ला दिया। इनके लिए एक नया घर है ये, ऊपर से पूरी दुनिया को देख सकते हैं। और दोस्तों, हमारे इस माउस के लिए आज हमने एक माउस पैड बनाया है। ये हमने एक कार्टून पड़ा हुआ था हमारे पास, उसी को यूज़ करके उस पर कपड़ा लगा के हमने एक बनाया है माउस पैड। प्लस आप देख सकते हो ये लाइट्स आपको पहले नीचे नज़र आते थे, अब थोड़ा सी ऊंचाई दे दी गई इसको, थोड़ा सा हाइट। आइए आपको हम दिखाते हैं लाफिंग बुद्धा, जो पहले कहीं और थे, अब उनका घर बसेरा बदल चुका है। और ये रहे हमें हमारे लाफिंग बुद्धा, इनको एक नया घर मिल गया है। और आप देख सकते हो कितने खूबसूरत, कितना बढ़िया घर है इनका ये नया वाला। और इसके पीछे जो आपको आर्ट नज़र आ रहा है वो है थ्रेड पेंटिंग। तो लाफिंग बुद्धा बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं, आप देख सकते हो। देखिए देखिए, बहुत मुस्कुरा रहे हैं ये, क्योंकि इनको नया घर मिल चुका है और वो आप लोगों ने देखा ही होगा। तो आपको हम ये एक बार लाइट ऑफ करके दिखाते हैं कि लाइट ऑफ करने के बाद ये कैसा दिखता है। ओके गाइस, तो गाइस लाइट ऑफ करने के बाद कुछ इस तरह दिखता है, जो आपको लाइन, लाइट ऑन करने के पहले दिखाई देता था उससे टोटली डिफरेंट है ये। तो लाइट ऑफ करने के बाद ये बहुत ही और इस पर चार चाँद लग जाते हैं, अंधेरा एक खूबसूरती लेकर आते हैं अपने साथ। देखिए आप देख सकते हो ये रोशनी अंधेरे में और भी जगमगाते हैं, आप देख सकते हो। देखिए ऐसा लगता है कि जो बॉल है इसमें से रोशनी बाहर निकल रही है। आप दीवार पे भी देख सकते हो, ब्लू ऑरेंज टाइप का रेड बन रहा है कुछ कुछ रेस, ग्रीन ऑल्सो। तो देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है ये लाइट ऑफ करने के बाद। देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ज़्यादा। तो हम आपको ये थोड़ा दूर से दिखाते हैं, एक बार दूर से एक नज़ारा दिखाते हैं आपको हम। यहाँ से कुछ इस तरह का दिखता है ये। और हमारा यहाँ पे एक डिस्को लाइट, तो देखिए
Oh my god.
ये वो है।
It's looking beautiful, ना?
जी हाँ, ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। देखिए ये तो चार चाँद या सौ चाँद से भी ऊपर चाँद लगा दिया है इसने, तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है। आप देख सकते हो ज़मीन पर हम आपको दिखाते हैं। ओ माय गॉड, आइए देखिए। ओ माय गॉड, ओ
Yes, it's beautiful.
ऐसा लगता है जैसे रेलगाड़ी चल रही है। चुक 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 चुक। एक साइड ब्लू, एक साइड ग्रीन, एक साइड रेड। ओ my God, ये तो बहुत ही खूबसूरत है गाइस, आप देख सकते हो। आपको ये नज़ारा शायद ही कभी पहले देखने को मिला होगा। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत, ऐसा लगता है जैसे ये तैर रहे हैं लाइट। तो गाइस हमें उम्मीद है कि आपको ये बहुत ही पसंद आया होगा और आप भी ज़रूर अपने छोटे से प्यारे से रूम पे ट्राई ज़रूर करोगे, मुझे पता है। तो आप लोगों को एक रफ़ आइडिया तो मिल ही चुका है कि कैसे सजाना है, क्या क्या इस्तेमाल करना है आप लोगों को। और इसके पीछे जो चेहरा है उसे हम आपको ज़रूर मिलाएंगे, उस चेहरे को आपको ज़रूर दिखाएंगे, क्योंकि इनके दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ चलते रहता है। ये वो ये है वो इंसान जो इस खूबसूरती के खूबसूरती के पीछे है। तो हम इनसे गुजारिश करते हैं कि ज़रा अपना चेहरा दिखा दीजिएगा। <laughs> तो ये है वो जिनके दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ चलते रहता है। इन्हें बहुत पसंद है लाइट्स के साथ कुछ छेड़छाड़ करना या उनसे कुछ ऐसा चीज़ बनाना जो इनके मन को लुभाए। ये हमेशा कुछ ना कुछ करती रहती है, आपने देखा ही होगा, बहुत सारे वीडियोस में इनको देखा ही है आपने। मुझे इनका इंट्रोडक्शन देने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये किसी इंट्रोडक्शन की मोहताज नहीं है। ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी किताब है जिसे पढ़ना नामुमकिन है गाइस। तो थोड़ा सा आप बता दीजिए इन लाइट्स के बारे में, हमारे दर्शक आपसे सुनना चाहते हैं कि ये वो आपको ये ख्याल आया तो आया कैसे आपके दिमाग में?
इतने पास से तो मत लो।
जी हाँ बताइए।
हाँ, ख्याल कहाँ से आया? मुझे नहीं पता कहाँ से आया,
अच्छा,
ऐसे ही आया। मतलब मुझे हमेशा से लाइट्स बहुत पसंद है। I love lights and with different colours, है ना।
okay, जी हाँ,
तो ये पड़े थे और ये जो है ना, ये मतलब आ, क्या बोलते हैं इसको, एलईडी लाइट्स जो है वो भी पड़ा हुआ था बाहर।
जी हाँ,
तो मैंने सोचा क्यों ना इसका कुछ यूज़ किया जाए। और फिर हम कुछ कुछ सेलिब्रेट करते रहते हैं, हर रोज़ ही सेलिब्रेट करते हैं, राइट। तो हमने सोचा कि इसको माहौल बनाएंगे, किसी का बर्थडे पार्टी वगैरह होगा तो भी आप यहाँ इस रूम को हायर कर सकते हो, बुक कर सकते हो, है ना।
जी हाँ, यस। तो स्पेशली हम ये बच्चों के लिए कर रहे हैं। तो कल हमारे एक बच्चे का बर्थडे है, अब बर्थडे तो आज ही था, आज ही है, और कल हम उसके एक बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे इस रूम में उनके लिए एक छोटा सा। तो जो भी हमारे एकेडमी में बच्चे हैं, हम उनका हर एक दिन स्पेशल करना चाहते हैं, उनका कुछ हर एक दिन स्पेशल बनाना चाहते हैं। तो मेनली जो उनका बर्थडे है वो हम स्पेशल वे में सेलिब्रेट करना चाहते हैं जब तक हम यहाँ पर हैं। तो आप देख सकते हो गाइस, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, चेन बन रहा है।
मेन मकसद ये कि बच्चों को मैं एक माहौल दूं ताकि बच्चा उस माहौल में खुश होकर पढ़ सके, है ना। इस रूम में एंट्री करते ही बच्चा सब कुछ भूल जाए, सारे गम भूल जाए, जितने भी परेशानी है उसके लाइफ में सब भूल जाए और वो बस खो जाए जो भी हो रहा है उसके आसपास।